हमारे साथ एक वोटर है उसे पूछना चाहेंगे कि क्या वोट देखर आए हैं और बारा मती यह जो कॉंस्टिच्वेंसी है यहाँ पर क्या संभावनाएं हो सकती है जीत की जी यहाँ पर चुना का महौल ऐसा है अच्छा कितना परसेंट वोट हो गया कितने की संभावना है अब तक 45 परसेंट वोटिंग हुआ है मैंने इस पर गूगल पर सर्च किया तो लेकिन 55 परसेंट तक चाहेगा उसके आगे तो नहीं जा सकता आपको यकीन है कि शर्थपवार की बीटी सुप्रेसुले 12 मती से जीचाएंगे अंडेट परसेंट जीचाएंगी क्यूंकि उनकी 15 साल का यहाँ पर काम है जैसे कॉर्परेटर जैसे काम करते उसी गले गले में आके खुच्छ उप्रेसुले यहाँ काम करती है जो कौन से लोगों के पूरे इंडिया में प्रेट टेन खासदार जो एंपी से उन में से सवाल उटाती है संसद में जाके लोगों के लिए बागी कोई संसद यहां पर ऐसे काम नहीं करता है महारक्तर में तो सबसे एक नंबर खासदार वही है जैंपी वही है धन्यवाद तो आज आपने वोट दिया हां हां देखर आये वोट यह देखिए बहुत अच्छी बात है आपने इस लोक तंत्र के उस्सा में अपना करतव निभाया क्या बारामती में क्या हालात है कौन जी सकता है में तो सुप्रियता ही आएंगे पहले से उनका काम अच्छा है उनका जो पहले से जो खांदनी है यह सब हम उनके मतलब मेरे दादा जी और पावरकाप वह शुरू से एक साथी यह हुए जिसलिए हम हम इताई के साथी है धन्यवाद चलिए एक और वोटर से बात करते हैं और पुछते हैं कि क्या उनने वोट किया है क्या आपने वोट किया है क्या वोट किया हूँ क्या बात है बहुत अच्छी बात है आपने अपने करतवे का निर्वान किया है और आपके साब से बारा मती में क्या परस्तिती है यहां तो सुनेतरा पावार जो अजीत पावर की पत्नी हैं और साथ में शरत पवार की जो NCP है उनकी और से उनकी पुत्री सुपुत्री सुप्रिय सुले क्या लगता है आपको किसकी जीत की संभावनाए है सुप्रेताई सुले जीत क्या आई जाएगी सुप्रेताई सुले जीत क्या जाएगी इसका मतलब शरत पवार के पती लोगों की सान्बूती काफी है? हांडरेट परसेंट ओके थैंक यू हमरसाथ एक और वोटर हैं जो वोट देखे आए हैं ज़रा देखते हैं उन्होंने अपनी फिंगर पे उनका निशान लगा है जी हाँ बिलकुल और जी आपने वोट किया है? हां जी किया है मैंने वोट तो लोगतंतर के परो में आपने करतवे निभाया आपने बहुत अच्छी बात की आपने हमें बहुत खुशी है इसे बात की और बारा मती लोगसभा कॉंस्टिचुएंसी का ये एक हिस्सा है आपको क्या लगता है कि यहां पर किसके असार है यहां दो महिलाएं सशक्त महिलाएं अजीद पावार की वाइफ है सुनेतरा और शर्थ पावार जी की पुत्री सुप्रिया सुले आपको क्या लगता है किसकी संभावनाएं हैं दोनों भी वैसे बहुत ही टफ मतलब यह है लेकिन मुझे यह लगता है कि सुने तरह माम जीतनी चाहिए यह मेरी मतलब यह है और वो जीतेंगी शाहिद से अभी देखते क्या रिजल्ट आएंगे दोनों भी मतलब है तफ लेकिन मैंने मेरा यह यह किया है लेकिन मुझे लगता है कि सुने तरह माम ही मतलब यह आएंगी एक और यहां पर पेर हैं जो वोट देकर आएं चलिए उनसे पता करते हैं कि क्या वोट दिया है दिखाए ज़रा निशान तो लगाया होगा तो लोग तंत्र के उस्सव में आप आए हैं और आपने अपने कर्तवे का निरुआन किया है और क्या लगता है बाराबती में कौ आपकी नजर में कुछ देखे आएं पूछते हैं कि आपने वोट किया पता है आपको निशान लगा पिंगर वेलकुल सही बात है और आपको क्या लगता है बारामती से कौन दीख सकता है अच्छा काम कि आपकी नजर में आपके अपने अपने वोट दिया क्या बात है बहुत बध्या तो कुन दीख सकता है यहां पर सुपरिया सुटेया का ज्याद़ दिखा निशान दिखा रही है चलिए उनसे पूछते हैं कि आ बहुत अची बात है आपकी नजर में क्या संभावना करें सुप्रियात इस वह जीतेंगी पक्का है ऐसा क्यों लगता है आपको घीतेंगी आपको बीजेपी आई है उनको भी चांस मिला जगे उनको भी चांस मिलाव लाएंगे आपको बदलाव की आपको जवानों को नोकरी चाहिए उनकी वो ज़रुरत है जो महिंगाई बढ़ गई है वो कम करनी चाहिए साथ में और 9 test के वए से ने जो रज़िए लगानी इसाल करने बढ़ गए आनी चाहिए और उन्होंने ये चैंजिस करने चाहिए इस लगता है सोने का भाव बहुत बढ़ गया है लड़कियों की शादी कैसे कराएंगे यहां गरिब लोग हम लोग आपकी इसाब से सरकार मतलब इसका ख्याल नहीं रखरी नहीं रखरी बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने लोक तंतर के उस्त्राव में अपना करतावी वोटिंग किया है दिखाये ज़रा जी लोक तंत्र का आपने बिल्कुल निर्वाहन किया है परंपरा का तो बताइए वारा मती में किसकी संभावना है नहीं आप भी तुम्हें कुछ नहीं बोल सकते हैं लेकिन आप सरकार से क्या चाहते हैं जिसको आप तुनेंगे उनसे क्य जनता है जो ही थे वह परिवति चाहिए अच्छा उनके हित में होना से अब यह नहीं कह सकते हैं कि वह लोगों के लिए कार्या करें ना कि अपने स्वार्त के लिए और जो यंग्स्टर है उनको भी नए काम की संधी दे और कहीं पर भी भेदभाव ना करें आरक्षन को खतम करें यह मेरी इच्छा है दिल से और इतना ही मैं निवेदन करूंगी कि निश्पक्ष वादी से चुनाव हो यहां पर कोई भी प्रकार का दबाव नहीं आना चाहिए जनता पर बस यही मेरा अनरोज है धनिवाद आप झींवाद है